तो दोस्तों मैंने एक वीडियो डाला था जहां पर मैंने जो है इस नॉर्मल माइक का जो है रिव्यू किया था, जो कि 200 रुपये के अंदर आता है। तो उस वीडियो के नीचे जो एक भाई ने, जिनका नाम है परमजीत लहरा, तो उन्होंने जो एक कमेंट किया है कि भाई ये जो माइक है, उन्होंने एक जेनरिक का माइक परचेस किया है जो भी 200 रुपये के अराउंड ही आता है, तो उन्होंने वो माइक परचेस किया है। तो वो पूछ रहे थे कि भाई ये जो माइक है मेरे मोबाइल में वर्क नहीं कर रहा है, तो इसका कोई सोल्यूशन है क्या? एंड वो पूछ रहे थे कि ये माइक वर्क करेगा या नहीं। तो मैंने उनको वहाँ पर बोल दिया था कि भाई ये माइक तो वर्क करेगा, लेकिन इसके लिए जो है आपको कुछ सेटिंग करनी पड़ेगी, उसके बाद जो है माइक आपके फ़ोन में वर्क करने लगेगा। तो दोस्तों जब शुरू में मैंने ये जो माइक भी परचेस किया था तो ये भी जो है मेरे फ़ोन में वर्क नहीं कर रहा था। मैं खुद जो है परेशान हो गया था कि कहीं जो मेरे पैसे हैं वो वेस्ट तो नहीं हो गए हैं। तो दोस्तों ऐसे में आपको टेंशन नहीं लेना है, आपका जो माइक है चाहे आपने कोई सा भी परचेस कर रखा हो तो वो जो है आपका माइक आपके फ़ोन में वर्क करेगा, लेकिन उसके लिए जो है आपको कुछ एक्स्ट्रा जो है उसमें सेटिंग करनी पड़ेगी, तब जाकर वो वर्क करेगा। तो दोस्तों ये जानने के लिए इस वीडियो को जो पूरा एंड तक वॉच कीजिएगा, मैं आपको जो कंप्लीट सॉल्यूशन इसमें बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरे आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में इस बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। एंड दोस्तों मैं आपको हर वीडियो में बोलता हूं कि यदि आपको कोई प्रॉब्लम है, यदि आपको किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप जो है मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं, उस टॉपिक के ऊपर मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा। जैसे कि मैं आज ये वीडियो बना रहा हूँ परमजीत लहरा जी के रिक्वेस्ट करने पर। तो दोस्तों यदि आपकी भी कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज़ नीचे कमेंट कर दीजिए, और यदि हमारा आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर कर देना। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों माइक चाहे कोई सा भी हो, चाहे आपने कोई सस्ता वाला माइक परचेस किया है या फिर कोई बड़ा वाला माइक परचेस किया है, तो वो जो है डायरेक्टली आपके फ़ोन में वर्क नहीं करेगा। लेकिन इसके लिए जो है आप क्या कर सकते हो, आपको क्या सेटिंग करनी पड़ेगी तो वो मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों जब मैं ये माइक लेकर आया था शुरू में तो ये माइक जो है मेरे फ़ोन में वर्क नहीं किया था। तो दोस्तों इसके लिए जो है दो सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ, दोनों सॉल्यूशन में से आपको जो भी सॉल्यूशन आपको पसंद आता है तो वो आप कर सकते हो। दोस्तों पहला सॉल्यूशन ये है कि आपको अमेजोन से एक एक्स्ट्रा जो है प्रोडक्ट परचेस करना पड़ेगा जिसका नाम है microphone splitter converter adapter. तो इस नाम से जो है एक प्रोडक्ट आता है जो कि 200 या 250 रुपए के अराउंड आपको मिलता है। तो वो खरीदते हो तो उसमें जो है आपको दो पोर्ट मिलेंगे, एक जो पोर्ट है वो आपको ईयरफोन यूज करने के लिए मिलेगा और दूसरा जो पोर्ट है वो आप अपना माइक्रोफोन यूज कर सकते हो दूसरे पोर्ट में। तो दोस्तों अपने माइक को जो अपने मोबाइल में यूज करने के लिए आपको वो प्रोडक्ट परचेस करना पड़ेगा, लेकिन आपके पास इतना बजट नहीं है, आप कोई एक्स्ट्रा पैसा जो है खर्च करना नहीं चाहते हो तो इसका जो है दूसरा सॉल्यूशन आप यूज कर सकते हो, जो कि मैं खुद भी उसी दूसरे सॉल्यूशन को यूज करता हूँ। मैंने भी कोई प्रोडक्ट जो है परचेस नहीं किया है, लेकिन फिर भी जो है मैं इस माइक को यूज कर पा रहा हूँ। दोस्तों दूसरा सॉल्यूशन ये है कि आपको जो है एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी प्ले स्टोर से जिसका नाम है ओपन कैमरा। दोस्तों ये एक सिंपल कैमरा की एप्लीकेशन है जहां से आप अपने फोन से जो है वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, फोटो कैप्चर कर सकते हो।
क्योंकि दोस्तों हमारे मोबाइल में जो डिफ़ॉल्ट रूप में जो कैमरा की एप्लीकेशन होती है तो उसमें जो है कोई भी माइक जो है सपोर्ट नहीं करता। उसमें जो आप रिकॉर्डिंग करते हो वीडियो की तो आपके फ़ोन के माइक से ही रिकॉर्ड होता है। तो इसलिए जो है आपको एक अलग से एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी जिसका नाम है ओपन कैमरा। अब उस एप्लीकेशन में आपको क्या सेटिंग करनी पड़ेगी तो वो मैं आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पर बता देता हूँ।
तो दोस्तों इस एप्लीकेशन को मैं खुद यूज़ करता हूं, तो इस एप्लीकेशन की मदद से आप अपने माइक को यूज कर सकते हो। तो ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में जब आप यहाँ पर सर्च करोगे ओपन कैमरा तो ये एप्लीकेशन आपको फर्स्ट नंबर पर मिल जाएगी। इसका लोगो आप ध्यान से देख लीजिए। वैसे इसका जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और उस प्रोडक्ट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आपको जो भी पसंद है आप उसको यूज कर सकते हो। तो सबसे पहले इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करते ही यहाँ पर आपका जो कैमरा है वो ओपन हो जाएगा। दोस्तों नॉर्मल एप्लीकेशन है बट इसमें जो है आपको एक्स्ट्रा फीचर मिल जाते हैं जो कि आपको अपने डिफ़ॉल्ट कैमरा एप्लीकेशन में नहीं मिलते। इसलिए जो ये एप्लीकेशन काफ़ी बढ़िया है। यदि आप एक यूट्यूब वीडियो बनाते हो तो इसके लिए भी काफ़ी अच्छी है। तो ऊपर आपको जो है सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इस सेटिंग का ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको जो स्लाइड करके नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको वीडियो सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है। दोस्तों पहले मैं आपको एक बात बोल दूँ कि आपको जो है वीडियो कंप्लीट एंड तक वॉच करना है। बहुत इंपॉर्टेंट आपको जो है बातें बताने वाला हूँ। यदि आप वीडियो को बीच में से स्किप करोगे तो आपको जो है प्रोसेस समझ में नहीं आएगा और हो सकता है आपका जो माइक है वो भी वर्क ना करे। तो दोस्तों एंड तक जरूर वॉच कीजिएगा। तो आपको यहाँ पर एक ऑडियो सोर्स का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। दोस्तों आप देखिए सेकंड नंबर पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है एक्सटर्नल माइक का। इसका मतलब ये जो एप्लीकेशन है वो एक्सटर्नल माइक को जो है सपोर्ट करती है। बट दोस्तों अभी रुकिए, आपको वीडियो एंड तक वॉच करना है क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है आपको बातें बताने वाला हूँ। दोस्तों आपको एक्सटर्नल माइक वाले ऑप्शन पर क्लिक नहीं करना है। आपको जो नीचे से सेकंड लास्ट का ऑप्शन है ऑप्टिमाइज्ड फॉर वॉइस रिकॉग्नाइज, तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड इसको जो है सेव कर देना है। बस आपको ये एक सेटिंग आपको इस एप्लीकेशन के अंदर करनी है। एंड उसके बाद दोस्तों अभी रुकिए, आपको एंड तक आपको एक पॉइंट और बताने वाला हूँ जिसके बिना आपका जो माइक है वो वर्क नहीं करेगा। अब दोस्तों ये सेटिंग आपको इस एप्लीकेशन के अंदर कर देनी है। अब दोस्तों जब भी आप अपना जो माइक है उसको यूज करना चाहते हो, जब भी अपना वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हो, तो आपका जो माइक है वो डायरेक्ट इस एप्लीकेशन में वर्क नहीं करेगा। उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको आपका जो कैमरा है उसका जो डिफ़ॉल्ट कैमरा एप्लीकेशन है उसको ओपन करना है। एंड उसको ओपन करने के बाद इसको जो है बीच में से यहाँ होम की को जो है प्रेस कर देना है। इसका मतलब आपकी जो डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन है कैमरे की वो बैकग्राउंड में रन करनी चाहिए। एंड उसके बाद आप अपना जो माइक है उसको लगा दीजिए। एंड उसके बाद आप इस एप्लीकेशन जो ओपन कैमरा है उसको ओपन करके अपनी वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो आपका जो माइक है वो वर्क करने लग जाएगा। दोस्तों यदि हो सकता है आप इसको डायरेक्ट यदि यूज़ करोगे तो हो सकता है ये माइक वर्क करे या ना करे, लेकिन आपको पहले अपने डिफ़ॉल्ट कैमरा एप्लीकेशन को ओपन करना है, उसको बैकग्राउंड में छोड़ देना है। उसके बाद आप इस एप्लीकेशन की मदद से अपने वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो, तो आपका जो माइक है वो वर्क करना लग जाएगा।
तो दोस्तों इस एप्लीकेशन की मदद से आप अपने माइक को अपने फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हो और अपने माइक की मदद से जो अपना कोई भी वीडियो जो है रिकॉर्ड कर सकते हो। आपकी जो भी ऑडियो रिकॉर्ड होगी वो आपके माइक से ही होगी। मैं खुद जो है इस एप्लीकेशन का यूज करता हूँ। मैंने कोई भी जो एक्स्ट्रा प्रोडक्ट परचेस नहीं किया है, तो आप भी जो इस एप्लीकेशन की मदद से अपने माइक से जो है वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। तो दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिए।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक भाई ने जो है मेरे वीडियो के नीचे कमेंट किया था जिनका नाम है परमजीत लेहरा, तो उनकी रिक्वेस्ट पर जो है आज का ये वीडियो मैंने बनाया है क्योंकि उनको प्रॉब्लम आ रही थी अपने माइक को यूज करने में। तो दोस्तों यदि आपको भी इसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम आती है अपने यूट्यूब चैनल के रिगार्डिंग या फिर एडसेंस के चैनल के रिगार्डिंग या फिर कोई और भी प्रॉब्लम है तो आप जो है मुझे नीचे कमेंट कर सकते हो, उस टॉपिक के ऊपर आपके लिए जो नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, गुड बाय।